तो फिलहाल मैं पुणे में हूँ और हमारे साथ यूपीएससी के topper Subham kumar है, उनसे बात करते हैं। जी शुभम, बताइए कैसे लग रहा है और पूरा सफ़र कैसा था, कितनी पढ़ाई करनी पड़ी?
बहुत अच्छा लग रहा है एंड काफ़ी अच्छा लग रहा है कि मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैं रैंक वन बन पाया। एंड प्रिपरेशन 2018 से मैंने शुरुआत की और प्रिपरेशन में काफ़ी उतार चढ़ाव देखना पड़ा, बट uh, मैं काफ़ी अपने आप को फॉर्चुनेट मानता हूँ कि मुझे फैमिली से काफ़ी सपोर्ट मिला और काफ़ी अच्छे दोस्तों दोस्त मिले जो मुझे कंटिन्यूस मोटिवेट करते रहे।
यूपीएससी की पढ़ाई और जितने छात्र इसमें अपीयर होते हैं और फिर ये पिछले दो साल का कोरोना काल, इस समय में कितना टफ था?
कोरोना में डेफिनेटली मुश्किलें आई। मैं दिल्ली में था तो उस समय दो तीन दोस्त थे, हम लोग साथ में तैयारी कर रहे थे। सो खाने से लेकर के सारी चीज़ों में दिक्कतें आई, लेकिन एक motivation था कि तैयारी करना है एंड एंड अच्छे से पढ़ना है। तो एंड जैसे मैंने कहा कि अच्छे घर से काफ़ी सपोर्ट मिला। पुणे में मेरी parent academy N A D F M and काफ़ी अच्छा लगा पुणे आके एंड लास्ट दो तीन महीने से मैं यहाँ पे हूँ। सो इवन वेदर काफ़ी अच्छा है, तैयारी करने के लिए भी अच्छा है और काफ़ी अच्छे दोस्त भी मिले। सो uh, uh, काफ़ी अच्छा सफ़र रहा पुणे में भी।
अच्छा शुभम, ये बताइए कि वैसे यूपीएससी में कितने छात्र अपीयर होते हैं, कितने स्टूडेंट्स अपीयर होते हैं और कितने स्टूडेंट्स में से आप टॉपर हो?
अराउंड दस लाख लोग प्री का फॉर्म हर साल भरते हैं और फिर छः से सात लाख लोग अपीयर होते हैं प्री में, फिर दस हज़ार लोग मेंस देते हैं, फिर तीन दो से तीन हज़ार लोग इंटरव्यू देते हैं।
और परिवार के बारे में बताइए, कैसे उन्होंने सपोर्ट किया है, घर में कौन-कौन है, क्या कुछ करते हैं?
आ, मेरा एक जॉइंट फैमिली है, मेरे पापा, चाचा, चाची, मम्मी, दीदी सारे लोग वहाँ रहते हैं। आ, पापा मेरे उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक में मैनेजर हैं, चाचा एक्यूप्रेशर डॉक्टर हैं एंड मम्मी चाची दोनों होम मेकर हैं। सो घर से कंटिन्यूस सपोर्ट रहा, हर दिन बात होती थी एंड दीदी मेरी साइंटिफिक ऑफिसर हैं इंदौर में। सो उनका भी काफ़ी बड़ा योगदान रहा कि मैं मोटिवेटेड रहूँ और मुझे एक सपोर्ट मिले और कोई भी परेशानी है तो वो मुझ तक ना आए और जो भी परेशानी है वो दूर हो जाए। तो ये मेरे पापा मम्मी सबका सपोर्ट रहा। सो मेरे ख्याल से ये काफ़ी बड़ा रोल प्ले कर सकता है कि आपको मोटिवेट मोटिवेट रखने में और आप जब आपको पता हो कि फैमिली वाले इतने सपोर्टिव हैं तो एक अलग तरह का motivation मिलता है।
अच्छा, ये बताइए कि ये दूसरी दफ़ा है जब आप यूपीएससी दे रहे हो, पहले बार भी क्लियर किया था, तो ये दूसरी बार जो आपने दिया है इसके पीछे की वजह?
हाँ जी, हाँ जी।
पहली बार में दो हज़ार उन्नीस में मुझे इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विस मिला और मैं काफ़ी खुश भी था सर्विस से, खुश हूँ मैं सर्विस से। बट जो आईएएस है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, उसमें काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी है एंड वहाँ पे मैं लोगों के लिए ग्राउंड पे काम कर सकता हूँ। सो एक motivation था कि मुझे आईएएस बनना है और जहाँ पे मैं लोगों के लिए, अपने गांव के लिए, अपने एरिया के लिए मैं काम कर पाऊँ। So that was my biggest motivation.
तो पहली बार यूपीएससी देना और उसकी तैयारी करना, वो कितना आपको उसकी मदद हुई?
काफ़ी ज़्यादा मदद मिला। पुराना जो तैयारी मैंने किया था उससे काफ़ी मदद मिला, क्योंकि मैं इस बार वाले अटेम्प्ट में खुद से ज़्यादा तैयारी किया हूँ। सो जो भी पहले जो मैं पढ़ा वो एक एक बेस मेरा बन के निकला और उसके अलावा मैं न्यूज़पेपर्स और मैगजीन से अपने जो करंट अफेयर्स के चीज़ें हैं उनको मैं ऐड किया।
कोचिंग भी लेनी पड़ती है?
कोचिंग मैंने ली थी, मैंने पह, पहले साल मैंने दिल्ली से कोचिंग लिया था एंड फिर अलग अलग स्टेज पे मैंने टेस्ट सीरीज़ वगैरह mock mocks and test series मैंने अटेम्प्ट।
तो ये 2020 में जो एग्ज़ाम दी उसके लिए भी कोचिंग लिया?
इसके लिए मैंने टेस्ट सीरीज़ लिखे, मैंने एज सच अलग से कोचिंग नहीं लिया था।
इस बार आपको कोचिंग लेने की आवश्यकता नहीं पड़ी। पढ़ाई कितनी करनी पड़ती है? दिन में 24 घंटे कितनी पढ़ाई करते हो?
आ, दिन में सात से आठ घंटे मैं पढ़ता था एंड प्री के बाद मैंने ज़्यादा पढ़ा, आठ से दस घंटे करके पढ़ा हूँ। सो ऐसा नहीं है कि चौबीस घंटे आपको पढ़ना पड़ता है।
तो यह है शुभम, जो कि पुणे में फ़िलहाल इंडियन डिफेंस अकाउंट्स सर्विसेज में फ़िलहाल वो प्रोबेशन पे है, यहाँ पे उनकी ट्रेनिंग हो रही है। लेकिन इस बार तकरीबन 10 लाख छात्रों ने जो फॉर्म भरे उसमें से 6 लाख अपीयर हुए, उसमें से तकरीबन ढाई हजार छात्रों का जो कि पास हुए उनका इंटरव्यू हुआ और उनमें से शुभम कुमार अव्वल नंबर पे आया है। तो बहुत बड़ा काम हुआ है और वो शुभम कुमार अभी हमारे साथ है। कैमरामैन गोपाल हरने के साथ पंकज खेलकर, पुणे।